हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आज मैं फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल नथिंग Impossible में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET first paper में यूनिट नंबर टेन यानी कि उच्च शिक्षा प्रणाली में हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन को ऑलरेडी देख लिया था और उसी में एक और टॉपिक था प्रशासन, राजनीति एवं शासन प्रबंध। तो उससे जुड़े जो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं उन्हीं क्वेश्चन को मैं लेकर आया हूं आपके लिए। तो ये हमारा यूनिट नंबर टेन का ही पार्ट है, तो इसमें भी मैं आपको ऑलमोस्ट फिफ्टी प्लस क्वेश्चन करा दूंगा ताकि इनमें से अगर कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है एग्जाम में तो आप आसानी के साथ उसको सॉल्व कर लें। इन क्वेश्चन में आपको मैं एक आध प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी डालूंगा और उस क्वेश्चन को मैं बताता चलूँगा कि जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं। एक बात और फ्रेंड, अगर आप नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से उसको आप प्रेस तो ज़रूर कर लीजिएगा। इससे यह होगा कि जब कभी भी इस चैनल पे किसी भी प्रकार का वीडियो, किसी भी एग्जाम रिलेटेड, किसी टॉपिक से रिलेटेड कोई वीडियो अगर अपलोड की जाएगी तो उसकी नोटिफिकेशन बहुत ही आसानी के साथ आपको प्राप्त हो जाएगी और वीडियो को आप मिस नहीं कर पाओगे। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन नंबर एक से देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक में दिया गया है हमें फ्रेंड कि निम्नलिखित में से किस प्रकार की व्यवस्था को आधुनिक राज्य के रूप में वर्णित किया जाता है। इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कल्याणकारी राज्य। अगला प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स। एक बात और, अगर आप चाहो तो इसको प्रैक्टिस सेट की तरह भी अटेम्प्ट कर सकते हो। अगर लगे कि वीडियो फास्ट है तो वीडियो को आप पॉज करके अच्छे से अपने आंसर को सोच के कमेंट बॉक्स में जवाब देने का प्रयास करें। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से भारत में राजनीतिक शक्ति का प्रमुख स्रोत कौन सा है? तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारत के लोग। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है फ्रेंड्स प्रश्न नंबर तीन, इसमें दिया गया है कि संविधान सभा जिसने देश का संविधान लिखा किस वर्ष में स्थापित किया गया था? तो इसका जो हमारा सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ छियालीस में। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान संविधान सभा द्वारा कब पारित किया गया था? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर पाँच, इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन सा व्यक्तित्व में से भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे? तो इसका जो हमारा सही जवाब था option number doctor Bhimrao Ambedkar. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर छः, इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन सा कारक विकासशील देशों में सरकार की भूमिका की वृद्धि के लिए जिम्मेदार है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन जो है दिसंबर 2004 में ऑलरेडी पूछा जा चुका है आपसे।
तो इसमें दिया गया है पहला कि आर्थिक नियोजन, दूसरा है लोगों की बढ़ती आशाएँ, तीसरा दिया गया है निजीकरण और चौथा है इसमें कि कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को बल मिलना। तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, पहला सही है आपका, फिर दूसरा सही है, फिर आपका तीसरा सही है। तो ये जो है आपका option number B right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सात। इसमें दिया गया है कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष किस संशोधन के माध्यम से जोड़े गए। इसका जो सही आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर ए, बयालीसवें संशोधन के अंतर्गत इसको जोड़ा गया था। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर आठ, एक संघीय प्रणाली है। तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, लिखित संविधान का होना आवश्यक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर नौ। इसमें दिया गया है कि एक राज्य, सॉरी, एक संघीय राज्य में, तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन ए, राज्य केंद्र की तुलना में अधिक शक्तिशाली होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन का जो है option number A right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, आइए। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर दस। इसमें दिया गया है कि भारत के संविधान में नीति निर्देशक सिद्धांतों को सम्मिलित करने की प्रेरणा हमें किस देश के संविधान से मिली है? तो इसका जो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की सही प्रकृति को दर्शाता है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर डी, रूप में संघीय और आत्मा में एकात्मक। क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो है option number D right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर ट्वेल्व यानी कि बारह, निम्नलिखित में से किसका भारतीय संविधान पर सबसे गहरा प्रभाव है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, भारत सरकार अधिनियम 1935 का। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर तेरह, भारतीय संविधान निम्नलिखित में से किस देश की संवैधानिक प्रणाली का निकटता से अनुसरण करता है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, ब्रिटेन का। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर चौदह। इसमें दिया गया है कि संविधान सभा द्वारा भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों को अंतिम रूप देने के लिए जिस समिति का गठन किया गया उसके अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही जवाब जो हमारा है option number B, Jawaharlal Nehru. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर पंद्रह, संविधान सभा द्वारा देश के लिए संविधान के निरूपण करने के लिए कितना समय लिया गया?
इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन। क्वेश्चन मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, संविधान सभा द्वारा देश के लिए संविधान के निरूपण करने के लिए कितना समय लिया गया था? तो दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सोलह। इसमें दिया गया है कि भारत राज्यों का एक संघ होगा, यह संविधान की किस अनुसूची में निर्दिष्ट किया गया है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, प्रथम अनुसूची में। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सत्रह, भारत जिसमें संघीय सरकार की कई विशेषताएं हैं कि सर्वोच्चता निम्नलिखित में से किस शब्द में निहित है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, संविधान में। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर अठारह, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान की व्याख्या किसकी भावना पर आधारित है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, प्रस्तावना पर। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर उन्नीस। इसमें दिया गया है कि भारत के संविधान को कितने भागों में बांटा गया है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर सी, पच्चीस भागों में। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर बीस, निम्नलिखित में से किस संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में सम्मिलित किया गया है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, बयालीसवें। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन यानी इक्कीस, भारतीय संविधान ने सॉरी भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह में प्रयुक्त किए गए वाक्यांश कानून के समक्ष समानता का क्या अर्थ है? तो इसका जो हमारा सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, देश का कानून सामान्य स्थिति में सभी व्यक्तियों के लिए समान है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर बाईस। इसमें दिया गया है निम्नलिखित में से कौन सा कथन भारतीय संविधान के धर्मनिरपेक्ष चरित्र को चरितार्थ करता है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी। पहला है राज्य का कोई अधिकारी धर्म नहीं है। दूसरा जो है अपनी पसंद का धर्म के अभ्यास और प्रचार के लिए हर किसी को समान अवसर है। तीसरा, भारत की एकल नागरिकता के लिए धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर तेईस, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अंतर्गत समान नागरिक संहिता को सुनिश्चित करने की बात की गई है, जिसका मुख्य उद्देश्य है। तो इसका जो हमारा सही जवाब है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय एकीकरण। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से किस भाषा को संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन के अंतर्गत हिंदी भाषा के विकास के लिए आधिकारिक मानक प्राथमिक स्रोत का विशेष दर्जा प्राप्त है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, संस्कृत। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 25। इसमें दिया गया है कि भारत की राष्ट्रीय भाषा है। तो इसका जो हमारा सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है भारत की, और जो हिंदी है आपकी वो मातृभाषा है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर 26, निम्नलिखित में से किस उच्च न्यायालय ने यह निर्णय सुनाया कि भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, गुजरात। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 27। इसमें दिया गया है कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार को निम्नलिखित में से किस वर्ष में अधिनियमित किया गया था? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, 2009 में। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 28, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से किस भाषा को सरकारी भाषा का विशेष स्थान प्राप्त है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर सी, हिंदी के साथ में अंग्रेजी भाषा को एक अतिरिक्त भाषा के रूप में जो है विशेष स्थान प्राप्त है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 29। इसमें दिया गया है कि संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार यह कहा गया है कि संघ की आधिकारिक भाषा हिंदी देवनागरी लिपि में होगी? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस वन के अंतर्गत। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 30, निम्नलिखित में से किस भाषा को 2004 में पहली बार शास्त्रीय भाषा के, सॉरी, शास्त्रीय भाषा का विशेष स्थान दिया गया है? तो इसका जो सही जवाब हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तमिल भाषा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 31, ओडिया को फरवरी 2014 में शास्त्रीय भाषा का विशेष स्थान दिया गया था। अब तक कितनी भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का विशेष स्थान दिया जा चुका है? तो इसका जो हमारा सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर डी, छः भाषाओं को। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 32, वर्तमान में भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के अंतर्गत मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी वर्णित है? तो इसका जो हमारा सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 11। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 33। इसमें दिया गया है कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का वर्णन किन अनुच्छेदों के अंतर्गत किया गया है? तो इसका जो हमारा सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 12 से 35 में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 34, निम्नलिखित में से संविधान के कौन से अनुच्छेद धार्मिक स्वतंत्रता का आश्वासन देती है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर सी, 25 से 28। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। ये जो प्रश्न नंबर 34 था, इसमें जो है 25 से 28 अनुच्छेद जो है धार्मिक स्वतंत्रता का आश्वासन देता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 35, निम्नलिखित में से किन विषयों पर भारतीय संविधान आश्वासन नहीं देता है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, देश के किसी भी भाग में संपत्ति का स्वामी बनने, अधिग्रहण और बेचने का अधिकार। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 36, उच्चतम न्यायालय के फैसले के अनुसार संपत्ति का अधिकार। इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, एक कानूनी अधिकार होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 37, इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में कौन सा एक मौलिक अधिकार नहीं है। ये प्रश्न जो है आपका दिसंबर 2005 में पूछा जा चुका है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा। तो इसका जो सही जवाब हमारा है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, 14 वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों को निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा का अधिकार जो है आपका एक मौलिक अधिकार नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 38, इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार को संशोधन के माध्यम से संविधान से हटा दिया गया था? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर सी, संपत्ति का अधिकार। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 39 यानी उनतालीस, निम्नलिखित में से मौलिक अधिकारों के क्रियान्वयन और अनुक्षरण सॉरी अनुरक्षण करने संबंधित रीट जारी करने का अधिकार किसके पास है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर सी, उच्चतम न्यायालय के पास। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 40, इसमें दिया गया है कि एक नागरिक द्वारा मौलिक अधिकारों की रक्षा कैसे की जा सकती है? तो इसका जो सही जवाब हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए है, सर्वोच्च न्यायालय के पास रीट जारी करने का अधिकार। अगला प्रश्न हमारा है अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 41 यानी कि 41, कौन सा मौलिक अधिकार सामाजिक भेद के उन्मूलन के साथ संबंधित है? इसका जो सही जवाब है हमारा ऑप्शन नंबर ए, समानता के अधिकार। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 42 यानी 42, निम्नलिखित में से किस स्थिति में मौलिक अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रीय आपात स्थिति को। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 43, इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से किस दस्तावेज में भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को बनाए रखने और उसकी रक्षा करने के लिए प्रावधान किया गया है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर सी, मौलिक कर्तव्य में। अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 44 यानी कि 44। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन ए दिया गया है कि अधिकार और कर्तव्य एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। कारण क्या है? नागरिकों के अधिकारों का अनुरक्षण करना राज्य का कर्तव्य नहीं है। तो इसमें से हमें बताना है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही है। तो इसका जो सही जवाब हमारा है वो है ऑप्शन नंबर सी, ए सही है परंतु आर गलत है। यानी कि ए जो है आपका वो सही है, अधिकार और कर्तव्य एक ही सिक्के के जो है दो पहलू होते हैं, लेकिन कारण आपका आर जो है वो गलत है। नागरिकों के अधिकारों का अनुरक्षण करना राज्य का कर्तव्य नहीं है, जबकि राज्य का कर्तव्य होता है, इसलिए कारण आर गलत है और कथन ए सही है आपका। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 45 यानी कि 45। इसमें दिया गया है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत मौलिक अधिकारों से कैसे भिन्न हैं। तो इसका जो सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिद्धांत प्रवर्तनीय नहीं है जबकि अधिकार प्रवर्तनीय है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 46। इसमें दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उच्चतम न्यायालय द्वारा प्रयुक्त किया जा सकता है। तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, राजाज्ञा। क्या? राजाज्ञा। इसको आप अच्छे से याद कर लेना, थोड़ा सा अजीब नाम है लेकिन ये इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर सैंतालीस यानी फोर्टी सेवन। निम्नलिखित में से कौन सी रीट को मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए जारी किया जा सकता है? इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त में से सभी, बंदी प्रत्यक्षीकरण और परमादेश और निषेध, ये तीनों। इसलिए क्वेश्चन नंबर 47 का option number D right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 48 यानी कि 48। कुछ सीमाओं के भीतर रहते हुए निःशुल्क शिक्षा के अधिकार को निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत विधायी रूप दिया जा सॉरी विधायी रूप दिया गया है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में निहित। फिर से मैं क्वेश्चन को पढ़ देता हूँ। कुछ सीमाओं के भीतर रहते हुए निःशुल्क शिक्षा के अधिकार को निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत विधायी रूप दिया गया है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में यह निहित है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 49 यानी कि उनचास। हमारे संविधान में संशोधन निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ अड़सठवें अनुच्छेद के अंतर्गत यह आता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 50। निम्नलिखित में से संविधान में वर्णित किन अनुच्छेदों का मुख्य उद्देश्य वितरणात्मक न्याय है?
तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर बी, अड़तीस और उनतालीसवें अनुच्छेदों में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 51 यानी इक्यावन, अगर केंद्र और किसी राज्य में समवर्ती सूची में सम्मिलित विषय को लेकर टकराव की स्थिति पैदा हो जाए तो निम्नलिखित में कौन सा विकल्प लागू किया जाएगा? तो इसका जो सही जवाब हमारा है ऑप्शन नंबर ए, केंद्र का कानून माना जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न नंबर 52 और वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन हमारा होगा। निम्नलिखित में से किस समिति ने सर्वप्रथम भारत में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के विचार को प्रचलित किया? इसका जो सही जवाब हमारा है option number C, B R Mehta समिति ने उन्नीस सौ सत्तावन में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन था और इस वीडियो में हम लोगों ने प्रशासन, राजनीति एवं शासन प्रबंध से जुड़े जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में उसको बताया और इससे एक और वीडियो मैं बनाऊंगा जिससे कि आपको 100 क्वेश्चन इस टॉपिक से भी मिल जाए। ये जो टॉपिक है आपका फर्स्ट पेपर के दसवें यूनिट से है। तो पहले ही, पहले वाले यून-, पहले वाले टॉपिक में जैसे कि उच्च शिक्षा प्रणाली में हम लोगों ने दो वीडियो देख लिए ऑलरेडी, उसमें 100 प्लस क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं और इस वाले टॉपिक में भी हम लोग 100 प्लस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेंगे। तो जो सेकंड पार्ट है हम अगले वीडियो में उसको प्रोवाइड कर देंगे। इसके बाद जो है हम इन्वायरमेंट जो है पर्यावरण वाला जो हमारा यूनिट है उससे भी वीडियो जो है प्रैक्टिस सेट वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे। फ्रेंड्स, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी इस वीडियो से हेल्प मिल सके। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।